suscribe करें THE SPEED STUDY channel को और घंटी वाले बेल आइकन को ज़रूर दबाएं।
नमस्कार दोस्तों, आपका अपने परिवार THE SPEED STUDY पर एक बार फिर से स्वागत है। आज हम लोग जो है GEOGRAPHY TOP 1000 QUESTIONS की छठवीं सीरीज पर चर्चा करेंगे। जी हाँ दोस्तों, आज हम लोगों का भाग छः रहेगा। अगर आप भाग पाँच नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में भी ये वीडियो मिल जाएगी आपको, डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी और आई बटन पर भी मिल जाएगी। वीडियो ज़रूर देखें, आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। जैसा कि आप देख रहे होंगे केवल प्रीवियस ईयर के पेपर ही यहाँ पे करवाए जा रहे हैं। तो दोस्तों चलिए आज के हम प्रश्न स्टार्ट करते हैं और आज का जो टॉपिक है हमारा वो टॉपिक है खनिज एवं उद्योग। जी हाँ दोस्तों, आज का जो टॉपिक है वो है खनिज एवं उद्योग। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। दोस्तों मैं समझ रहा हूँ कि थोड़ा इस समय आपको अजीब लग रहा होगा क्योंकि मैंने बताया कि इस समय इलाहाबाद में हूँ, इसलिए आपको जो है स्क्रीन रिकॉर्डर के माध्यम से ये सारी क्लासेस दी जा रही हैं और शीघ्र ही बोर्ड पे पूरा मैं समझाऊंगा, ये सारी चीज़ें फिर से मैं समझाऊंगा, टॉपिक वाइज समझाऊंगा। तो इसके लिए आप ना परेशान होइए, आप बस केवल जुड़े रहिए, शेयर करते रहिए, लाइक करते रहिए, कमेंट करते रहिए। तो दोस्तों आज पहला प्रश्न है हम लोगों का कि एशिया का सबसे पुराना तेल उत्पादक क्षेत्र कहाँ पर स्थित है? जी हाँ दोस्तों, एशिया का सबसे पुराना तेल उत्पादक क्षेत्र कहाँ स्थित है? पहला गुजरात, दूसरा असम, तीसरा अरुणाचल प्रदेश, चौथा नागालैंड। जी हाँ दोस्तों, चारों ऑप्शन है, आप लोग जल्दी कमेंट करिए और बताइए कि इसका जो है सही जवाब वो क्या हो जाएगा। दोस्तों अगर हम इसके सही जवाब की बात करें तो जो इसका सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा असम। जी हाँ दोस्तों, असम जो है एशिया का सबसे पुराना, जी हाँ दोस्तों, एशिया का सबसे पुराना तेल उत्पादक क्षेत्र है और ये असम के डिगबोई में है। जी हाँ दोस्तों, कहाँ पे है? असम के डिगबोई। दोस्तों असम के डिगबोई में है और ये एशिया का पहला जो है उत्खनित होने वाला तेल का कुआं है। जी हाँ दोस्तों, और ये उन्नीस सौ एक में, उन्नीस सौ एक में इसको स्थापित किया गया था और यह जो है विश्व का, जी हाँ दोस्तों, ना ही ना केवल एशिया का बल्कि विश्व का सबसे पुराना तेल क्षेत्र माना जाता है। जी हाँ दोस्तों, विश्व का सबसे पुराना तेल क्षेत्र कौन सा है? असम का। कहाँ पे है? डिगबोई। और यह जो है पहली रिफाइनरी कब शुरू की गई? उन्नीस सौ एक ईस्वी में। जी हाँ दोस्तों, अगर हम वहीं अगले प्रश्न की बात करें तो अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा, कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र कौन से राज्य में स्थित है? जी हाँ दोस्तों, पहला आंध्र प्रदेश, दूसरा कर्नाटक, तीसरा तमिलनाडु, चौथा केरल। जी हाँ दोस्तों, तो अगर हम इसके सही जवाब की बात करें तो आप लोग कमेंट करिए और बताइए कि इसका सही जवाब क्या हो जाएगा। दोस्तों आप लोग देख रहे होंगे कल, कल का क्वेश्चन, आज का क्वेश्चन, अर्थात अब हम लोग हार्ड लेवल पर पहुंच गए हैं, लेवल थ्री चल रहा है इस समय पर। तो दोस्तों अगर आप बने रहेंगे तो निश्चित ही आपको फायदा होगा, चाहे जिस एग्जाम की आप तैयारी करें। तो दोस्तों इसका जो सही जवाब हो जाएगा, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, तमिलनाडु।
दोस्तों कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र जो है ये 1988 में, जी हाँ दोस्तों 1988 में भारत, भारत और सोवियत संघ, दोस्तों भारत और सोवियत संघ, सोवियत संघ में हमने बताया था कि सोवियत संघ जो है रूस को ही कहा जाता था पहले, और इसमें कई राज्य हुआ करते थे। तो भारत और सोवियत संघ के बीच में परमाणु ऊर्जा संयंत्र समझौते पर हस्ताक्षर किया गया था। और ये कहाँ पर है? तो ये तमिलनाडु में, तमिलनाडु में है और 1988 से जो है इसकी स्थापना हुई थी। दोस्तों अगर हम अगले प्रश्न की बात करें तो आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा चार शब्दों में से एक शब्द वर्ग समूह ऐसा है जिससे से देखें दोस्तों प्रश्न क्या है कि चार शब्दों का, चार शब्दों में से एक शब्द वर्ग समूह ऐसा है जिससे अन्य तीन सदस्य संबंधित हैं, वह वर्ग समूह पहचाने। जी हाँ दोस्तों, ये जो चार ऑप्शन दिया गया है इसमें से तीन ऑप्शन ऐसे हैं जो उस चौथे ऑप्शन से संबंधित हैं। जैसे पहला कोयला, दूसरा नरम कोयला, तीसरा पत्थर का कोयला, चौथा भूरा कोयला। दोस्तों इसको देखकर ही आप जवाब दे सकते हैं कि ये जो तीन ऑप्शन हैं ये जो है आपके चौथे यानी कि जो आपका कोयला है इसी से संबंधित है। तो इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा क्वेश्चन नंबर तीन का वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगले प्रश्न पर अगर देखें तो कह रहा है निम्न में से क्या धात्विक खनिजों की श्रेणी से संबंधित नहीं है। दोस्तों धात्विक खनिजों की श्रेणी, पहले आप ये समझिए कि धात्विक सब, अ, मतलब कि खनिजों की श्रेणी किसे कहते हैं। तो दोस्तों जो धातु होते हैं हमारे उन्हीं को कहते हैं धात्विक खनिजों की श्रेणी। तो जैसे हम जानते हैं कि टिन हमारा धातु है, निकिल हमारा धातु है, बॉक्साइट हमारा धातु है, लेकिन कोयला हमारा धातु नहीं है। जो कोयला है, कोयला हमारा अधातु है। कोयला हो गया, संगमरमर हो गया, जी हाँ दोस्तों कोयला हो गया, संगमरमर हो गया, या फिर ये सब जो हैं ये सब हमारे अधातु हैं। लेकिन टिन हो गया, निकिल हो गया, बॉक्साइट हो गया, लोहा हो गया, सोना हो गया, जस्ता हो गया, तांबा हो गया, ये सब हमारे क्या हैं, धातु हैं। तो अगले प्रश्न पर अगर हम चर्चा करें, अगले प्रश्न पर चर्चा करें तो क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से किसे ब्लैक ब्यूटी कहा जाता है। जी हाँ दोस्तों, निम्नलिखित में से किसे ब्लैक ब्यूटी कहा जाता है। पहला ऑप्शन आपको दिख रहा होगा पंचतंत्र में, पंचतंत्र में कौवे का नाम। जी हाँ दोस्तों, पहला ऑप्शन आपको दिख रहा होगा पंचतंत्र में कौवे का नाम। दूसरा क-, कच्चे रूप में पेट्रोल। इसमें ऑप्शन नंबर सी और डी नहीं दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर सी में आप इसको लिख लीजिए, ऑप्शन नंबर सी में आप लिख लीजिए रेपेंजल, रैपेंजल का दूसरा नाम। जी हाँ दोस्तों, और ऑप्शन नंबर डी में आप इसको लिख लीजिए, मार्स में, मार्स में से एक, एक कोयले के रंग का पत्थर। जी हाँ दोस्तों, मार्स रंग में से एक कोयले के रंग का पत्थर। जी हाँ दोस्तों, तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर डी होगा कि निम्नलिखित में से ब्लैक ब्यूटी किसे कहा जाता है, तो मार्स यानी कि मंगल। जी हाँ दोस्तों, मार्स का मतलब होता है मंगल। मंगल से प्राप्त एक कोयला है जो कि ब्लैक ब्यूटी की संज्ञा जिसे दी गई है। जी हाँ दोस्तों, मार्स यानी कि मंगल पर, मंगल ग्रह की बात हो रही है, वहाँ पर एक कोयला था या एक पत्थर था जो कि कोयले के रंग का था, उसे ही ब्लैक ब्यूटी नाम दिया गया। और 2011 में, 2011 में इसे मोरक्को के मरुस्थल से प्राप्त किया गया। जी हाँ दोस्तों, 2011 में इसे कहाँ प्राप्त किया गया? मोरक्को के मरुस्थल से। और अगर हम इसके वजन की बात करें तो इसका वजन जो है 320 ग्राम है। और वहीं इसका एक आधिकारिक नाम है जो कि एन डब्ल्यू ए सत्तर चौंतीस कहा जाता है। जी हाँ दोस्तों, एन डब्ल्यू ए सत्तर चौंतीस। दोस्तों अगले प्रश्न पर अगर हम चर्चा करें तो मोनाजाइट रेत में से कौन सा खनिज मौजूद होता है? जी हाँ दोस्तों, मोनाजाइट रेत में कौन सा खनिज मौजूद होता है? पहला थोरियम, दूसरा टैल्क, तीसरा माइका और चौथा गैलेना। जी हाँ दोस्तों, तो वहीं अगर हम सही जवाब की बात करें, आप लोग जवाब दीजिए और बताइए कि मोनाजाइट रेत में कौन सा खनिज मौजूद होता है। तो दोस्तों इसका जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा थोरियम। जी हाँ दोस्तों, इसका सही जवाब होगा जो वो हो जाएगा थोरियम, कि मोनाजाइट रेत में थोरियम पाया जाता है, जो कि देखिए परमाणु ऊर्जा, थोरियम का उपयोग जो है परमाणु, परमाणु ऊर्जा के रूप में किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, थोरियम का उपयोग परमाणु ऊर्जा के रूप में किया जाता है और भारत में थोरियम के भंडार मौजूद हैं। जी हाँ दोस्तों, भारत में थोरियम के भंडार जो हैं मौजूद हैं। अगर हम अगले प्रश्न की चर्चा करें तो भारत में किस राज्य में चांदी की प्रचुर मात्रा पाई जाती है? जी हाँ दोस्तों, सबसे ज़्यादा चांदी भारत में कहाँ पाई जाती है? पहला राजस्थान, दूसरा मध्य प्रदेश, तीसरा कर्नाटक, चौथा गुजरात। आप लोग जवाब दीजिए और बताइए कि सही जवाब क्या हो जाएगा। सबसे ज़्यादा चांदी जो है वो कहाँ पाई जाती है? तो दोस्तों मैं देख रहा हूँ कि आप लोग सही जवाब दे रहे हैं और मैं आप सबके कमेंट में देखता रहता हूं। देखिए इसीलिए जो है मैं बीच-बीच में बोलता भी, कमेंट भी करता हूं। तो दोस्तों इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा सात का ऑप्शन नंबर ए, राजस्थान। दोस्तों सबसे ज़्यादा जो चांदी पाई जाती है वो राजस्थान में पाई जाती है, उसके बाद फिर आपका झारखंड में पाई जाती है, उसके बाद फिर आपका आंध्र प्रदेश में पाई जाती है। जी हाँ दोस्तों, उसके बाद आंध्र प्रदेश के बाद फिर कर्नाटक में पाई जाती है। जी हाँ दोस्तों, सबसे ज़्यादा चांदी उत्पादन की बात की जाए 2015-16 के आंकड़े की, 2015-16 के आंकड़े की अगर बात की जाए तो चार लाख छब्बीस हज़ार तीन सौ इक्कीस किलोग्राम। जी हाँ दोस्तों, चार लाख छब्बीस हज़ार तीन सौ इक्कीस किलोग्राम चांदी जो है राजस्थान से प्राप्त हुआ। और इसके बाद फिर कर्नाटक से प्राप्त हुई कितना, 122 किलोग्राम। जी हाँ दोस्तों, कर्नाटक से 122 किलोग्राम और राजस्थान से चार लाख छब्बीस हज़ार तीन सौ इक्कीस किलोग्राम। दोस्तों अगले प्रश्न की बात की जाए तो अभ्रक किस राज्य में बहुतायत पाया जाता है? जी हाँ दोस्तों, अभ्रक जो है सबसे ज़्यादा किस राज्य में पाया जाता है? पहला पश्चिम बंगाल, दूसरा मध्य प्रदेश, तीसरा बिहार, चौथा राजस्थान। तो दोस्तों अभ्रक की अगर बात की जाए तो सबसे ज़्यादा अभ्रक आपका राजस्थान में पाया जाता है। जी हाँ दोस्तों, सबसे ज़्यादा अभ्रक राजस्थान में पाया जाता है। और अगर भंडार की बात की जाए, जी हाँ दोस्तों, अगर हम भंडार की बात करें तो भंडार में सबसे ज़्यादा इकतालीस परसेंट आंध्र प्रदेश में, जी हाँ दोस्तों, इकतालीस परसेंट आंध्र प्रदेश में सबसे ज़्यादा, अट्ठाईस परसेंट आपका राजस्थान में, जी हाँ दोस्तों, अट्ठाईस परसेंट आपका राजस्थान में। उसके बाद अगर बात की जाए तो सत्रह परसेंट उड़ीसा में, जी हाँ दोस्तों, सत्रह परसेंट उड़ीसा में पाया जाता है। वहीं अगर हम और चर्चा करें, अगर हम और चर्चा करें उत्पादन की दृष्टि से, जी हाँ दोस्तों, अगर हम उत्पादन की दृष्टि से चर्चा करें तो उत्पादन में सबसे ज़्यादा जो उत्पादन होता है वो आंध्र प्रदेश पर में होता है। जी हाँ दोस्तों, पहले नंबर पर आंध्र प्रदेश और दूसरे नंबर पर राजस्थान। ठीक, तो जो मैंने बताया कि आठवें का आंसर क्या होगा, तो आठवें का आंसर हो जाएगा आंसर नंबर डी, राजस्थान। दोस्तों अगला क्वेश्चन जो है वो बंदरगाह से संबंधित है और आप लोगों को प्लेलिस्ट में बंदरगाह से संबंधित मैंने विस्तार में बताया था पूरा, जिसमें आपने पूरे बंदरगाह को पढ़ा था। नौ बंदरगाह हमने बताया था। यहाँ पे आपका जो है गुजरात में आपको एक गुजरात में मिल जाएगा क्या, कांडला बंदरगाह, फिर मुंबई बंदरगाह, फिर आपका जवाहरलाल नेहरू पोर्ट, फिर कोच्चि बंदरगाह, फिर मरमागुआ बंदरगाह, फिर आपका तमिलनाडु में तीन है, तूतीकोरिन है। ठीक, इसी प्रकार आंध्र प्रदेश में आपका जो है तिरु, क्या कहते हैं, तिरुवनंतपुरम में है और आपका जो है उड़ीसा में है। तो इसी तरह जो है पूरा बंदरगाह से संबंधित मैंने एक पूरा वीडियो बनाया है, उसको आप लोग वहां से देख लीजिएगा। तो इसका प्रश्न का जो है जवाब आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा ऑफलाइन में कि इसका सही जवाब क्या होगा। अगर जिसको ना पता हो वो गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं और वो हमारे वीडियो की प्लेलिस्ट में भी देख सकते हैं। ठीक, तो वहाँ से आपको जो है इसका जवाब मिल जाएगा। तो दोस्तों अगले प्रश्न पर अगर हम चर्चा करें तो अगला टॉपिक जो है वो हमारा है भारत में वर्षा। जी हाँ दोस्तों, अगला टॉपिक जो है हमारा वो है भारत में वर्षा। तो कथन और निष्कर्ष है, देखिए क्या है, मासिनराम भारत के सर्वाधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में से एक है। बिल्कुल सही कह रहा है कि भारत में, और मासिनराम आपका मेघालय में है। जी हाँ दोस्तों, पूर्वी राज्य है ये, पूर्वोत्तर भारत में मेघालय राज्य है और मेघालय राज्य में स्थित है मासिनराम, जहाँ पर जो है सबसे ज़्यादा वर्षा होती है, लगभग ग्यारह सौ अड़तालीस सेंटीमीटर। जी हाँ दोस्तों, ग्यारह सौ अड़तालीस सेंटीमीटर वर्षा आपकी मासिनराम में होती है। वहीं अगर आप अगले कारण की बात करें तो इसकी भौगोलिक स्थिति पूर्वोत्तर में है। जी हाँ दोस्तों, तो दोनों ऑप्शन सही है, आर कारण भी सही है, कथन भी सही है, लेकिन जो कारण है वो कथन की स्पष्ट व्याख्या नहीं करता है, अर्थात जो सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। दोस्तों अगले प्रश्न पर अगर हम चर्चा करें तो कह रहा है नीचे एक विधान ए और बी कारण दिया गया है, क्या कह रहा है, वर्षा जल संचयन मिट्टी के क्षरण को कम करता है। जी हाँ दोस्तों, वर्षा जल संचयन मिट्टी के क्षरण को कम करता है। दूसरा कारण में क्या कह रहा है, जल के संचरण के लिए वर्षा जल संचय संचयन महत्वपूर्ण नहीं है। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों अगर हम इसकी चर्चा करें तो वर्षा जल का जो संचयन है वो मिट्टी के क्षरण को कम करता है, कर सकता है, क्योंकि क्या होता है समझिएगा कि जब जल का बहाव अर्थात जब जल के बहाव के साथ मिट्टी का क्षरण होता है तो जल के संरक्षण के लिए वर्षा का जल वर्ष जल के संरक्षण के लिए वर्षा का जल जो है वो महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। जी हाँ दोस्तों, और वहीं जो कथन दूसरा है कि जल के संरक्षण के लिए वर्षा का जल संचयन महत्वपूर्ण नहीं है, तो ये आपका गलत है। जी हाँ दोस्तों, तो इसमें आपका जो सही हो जाएगा कि ए सही है और आर गलत है। जी हाँ दोस्तों, तो पहला ऑप्शन अर्थात ए और आर दोनों सही है, लेकिन ए आर का स्पष्टीकरण व्याख्या नहीं है। अगले प्रश्न पर अगर हम चर्चा करें तो क्या कह रहा है देखिएगा, कह रहा है कि पहाड़ी क्षेत्रों में कृषि गतिविधियां कम हैं। कारण क्या है, पहाड़ों पर उपजाऊ भूभाग कम होता है तथा जलवायु की स्थिति जटिल होती है। जी हाँ दोस्तों, पहाड़ी क्षेत्रों में कृषि गतिविधियां कम हैं, एकदम सही है कि पहाड़ी क्षेत्रों में कृषि का कार्य कम होता है, क्योंकि देखिए पहाड़ी क्षेत्रों में ऊबड़ खाबड़ क्षेत्र होते हैं तो वहाँ पर उपजाऊ भूमि का अभाव होता है, और जब उपजाऊ भूमि का अभाव होगा तो जो कृषि गतिविधि होगी वो कम होगी। सबसे सही जवाब, पहाड़ों पर उपजाऊ भूभाग कम होता है, ये भी सही है आपका, क्योंकि जलवायु की स्थिति जटिल होती जटिल होती है, तो इसका भी सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए कि ए और आर दोनों सही है और ए का सही स्पष्टीकरण आर है। जी हाँ दोस्तों, वहीं अगर हम अगले प्रश्न पर चर्चा करें तो क्या कह रहा है देखिएगा, 2015 में अंटार्कटिका में स्थापित नवीनतम रिसर्च बेस का नाम क्या है। जी हाँ दोस्तों, 2015 में अंटार्कटिका पर जो स्थापित किया गया था रिसर्च बेस, उसका जो नाम रखा गया वो क्या रखा गया, दक्षिण गंगोत्री, मैत्री, भारती, लोटस। जी हाँ दोस्तों, तो इसका जो नाम रखा गया वो आपका नाम रखा गया भारती। जी हाँ दोस्तों, इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो दोस्तों अगर हम बात करें तो भारत में जो तीसरा रिसर्च बेस बना, ये जो रिसर्च बेस बना ना, ये तीसरा था और इसका नाम भारती रखा गया और कब बना? 2015 में। इसके पहले जो है इसकी जो स्थापना हुई थी वो 2012 में की गई थी, जबकि द्वितीय ये तीसरा था और दूसरा जो स्थापित हुआ उसका नाम मैत्री था। जी हाँ दोस्तों, दूसरा जो स्थापित हुआ उसका नाम मैत्री था और ये 1988 और 89 में स्थापित हुआ। जी हाँ दोस्तों, जो आपका मैत्री था, मैत्री आपका 98 और 99 में, जी हाँ दोस्तों, नाइन ओ, एट्टी एट और 89 में, गलत लिख दिया मैंने। मैत्री जो था आपका 88 और 89 में स्थापित हुआ। 2015 में आपका भारती स्थापित हुआ, ये आपका भारती तीसरा था, मैत्री आपका दूसरा था। वहीं अगर हम दक्षिण गंगोत्री की बात की जाए तो ये उन्नीस सौ तिरासी में बना था और ये पहला था। जी हाँ दोस्तों, दक्षिणी गंगोत्री की बात की जाए तो उन्नीस सौ तिरासी में इसकी स्थापना हुई और ये पहला था। तो चारों ऑप्शन मैंने बता दिया। अगले प्रश्न पर अगर चर्चा करें दोस्तों तो सौर ऊर्जा द्वारा पूर्ण रूप से संचालित विश्व का सर्वप्रथम हवाई अड्डा कौन सा है? जी हाँ दोस्तों, इसका जवाब आप लोग बताइए कि सौर ऊर्जा द्वारा पूर्ण रूप से संचालित विश्व का सर्वप्रथम हवाई अड्डा कौन सा है? पहला कोच्चि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, दूसरा छत्रपति शिवाजी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, तीसरा दुबई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा और चौथा कंसाई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। जी हाँ दोस्तों, इसका जवाब आप लोग हमको कमेंट में दीजिएगा। मैंने दो क्वेश्चन, दो क्वेश्चन होमवर्क में दिया है। जी हाँ दोस्तों, दो क्वेश्चन मैंने होमवर्क में दिया है, एक ये वाला और एक इसके पहले। तो इसका जवाब आप लोग हमको ऑफलाइन कमेंट में दीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, इसका जवाब हमको ऑफलाइन कमेंट में दीजिएगा, मतलब वीडियो जो चल रहा है जब ये ख़त्म हो जाए तो उसके बाद आप लोग कमेंट करके हमका, हमको इसका जवाब दीजिएगा। तो चलिए देखते हैं दोस्तों, आज का जो अगला प्रश्न है वो क्या है। कह रहा है बृहदेश्वर मंदिर किस प्रकार की सामग्री से बनाया गया था? जी हाँ दोस्तों, बृहदेश्वर मंदिर जो है साबुन बनाने के पत्थर से या ग्रेनाइट से या बलुआ पत्थर से या संगमरमर से। जी हाँ दोस्तों, चार ऑप्शन है, जल्दी जल्दी आप लोग इसका जवाब दीजिए और तब मैं बताऊं। बृहदेश्वर मंदिर जो है वो आपका तमिलनाडु में है। सबसे पहले मैं बता दूं बृहदेश्वर मंदिर कहाँ पर है? तमिलनाडु में है। और दोस्तों अगर हम इसकी और बात करें तो इस मंदिर का जो निर्माण हुआ है, इस मंदिर का जो निर्माण हुआ है वो ग्रेनाइट से हुआ है। जी हाँ दोस्तों, इस मंदिर का जो निर्माण हुआ है वो ग्रेनाइट द्वारा हुआ है और इसे यूनेस्को की, यूनेस्को की विरासत स्थल में शामिल किया गया है। जी हाँ दोस्तों, यूनेस्को की विरासत स्थल में इसको शामिल किया गया है। तो बृहदेश्वर मंदिर आपका कहाँ पे है? बृहदेश्वर मंदिर आपका तमिलनाडु में है। दोस्तों अगले प्रश्न की अगर चर्चा करें तो जीरो माइल स्टोन को ब्रिटिश द्वारा स्थापित किया गया था। ठीक, ये तो सही है कि जीरो माइल स्टोन ब्रिटिश द्वारा स्थापित किया गया था, जो इस बिंदु का प्रयोग सभी दूरियों को मापने के लिए करते थे। दोस्तों ब्रिटिश लोग जो थे वो दूरियों को मापने के लिए इसका प्रयोग करते थे जीरो माइल स्टोन का। और ये कहाँ पर है? पहला मुंबई, दूसरा कोलकाता, तीसरा नागपुर और चौथा नई दिल्ली। तो दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो ऑप्शन हो जाएगा आपका नागपुर। जी हाँ दोस्तों, इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा, इसका सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा नागपुर, ऑप्शन नंबर सी सही है। दोस्तों नागपुर की अगर बात की जाए तो नागपुर आपका महाराष्ट्र में है। कहाँ पर है? महाराष्ट्र में। नागपुर आपका महाराष्ट्र में है और यहीं पर जो है जो आपके ब्रिटिश शासन में, ब्रिटिश शासन जब किया गया था तो इन्हीं बिंदु को का प्रयोग करके दूरियों को मापते थे। जी हाँ दोस्तों, तो ये आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। अगले प्रश्न पर चर्चा करें तो अप्रैल 2016 में राष्ट्रीय हरित अधिकरण ने डॉट डॉट को बचाने के लिए अरुणाचल प्रदेश में प्रस्तावित जल विद्युत परियोजना के लिए दी गई पर्यावरण मंजूरी को निलंबित कर दिया। जी हाँ दोस्तों, क्या चीज़ बचाने के लिए? काली गर्दन वाले सारस या गायल मिथुन या औषधीय पौधे या फिर ग्रेट हार्नबिल। जी हाँ दोस्तों, तो कहाँ पर देखिएगा एक बार फिर से प्रश्न समझने की कोशिश कीजिएगा। 2016 में राष्ट्रीय हरित अधिकरण, तो दोस्तों राष्ट्रीय हरित अधिकरण यानी कि एन जी टी, इन्होंने जो है काले गर्दन वाले सारस को बचाने के लिए अरुणाचल प्रदेश में प्रस्तावित जल विद्युत परियोजना के लिए दी गई पर्यावरण मंजूरी को निलंबित कर दिया था। जी हाँ दोस्तों, हुआ क्या कि राष्ट्रीय हरित अधिकरण जो होता है ये जो हमारे पशु पक्षी जानवर होते हैं इनकी सबकी रक्षा करता है। तो हुआ क्या कि अरुणाचल प्रदेश में एक प्रस्तावित था जल विद्युत परियोजना, उसको मंजूरी दी गई थी लेकिन उसे निलंबित कर दिया गया। क्यों? क्योंकि काली गर्दन वाले सारस को बचाने के लिए। अगले प्रश्न पर अगर हम चर्चा करें तो अगला प्रश्न जो हमारा रहेगा वो जनसंख्या एवं नगरीकरण से संबंधित है। भारत की जनसंख्या 2011 के अनुसार जनसंख्या घनत्व कितना? जी हाँ दोस्तों, जनगणना 2011 के अनुसार जनसंख्या घनत्व कितना था? दोस्तों जनसंख्या पर, जनगणना पर मैं एक वीडियो लेकर आया हूं। आप देखिए, जब आप प्लेलिस्ट में जाएंगे, प्लेलिस्ट में वहां पर सर्च करेंगे या देखेंगे नीचे, तो वहां पर नीचे आपको मिलेगा जो कि रहेगा, जो कि आपका रहेगा स्टैटिक जीके, और स्टैटिक जीके में मैंने ये सारा टॉपिक विस्तार से करवाया है। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा पहले प्रश्न का या फिर भारत की जनगणना का जो प्रश्न है, ये तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर सही जवाब होगा। अगले प्रश्न की बात की जाए तो नवीनतम जनगणना के अनुसार किस भारतीय राज्य का जनसंख्या घनत्व सबसे कम है? तो जो जनसंख्या घनत्व सबसे कम है वो है आपका अरुणाचल प्रदेश का। जी हाँ दोस्तों, अरुणाचल प्रदेश का जनसंख्या घनत्व सबसे कम है। दोस्तों वहीं अगर हम आगे बात करें, अरुणाचल प्रदेश का जनसंख्या घनत्व सत्रह है, मिजोरम का बावन है, मिजोरम है ना, मिजोरम का बावन है और वहीं सिक्किम का छियासी है। और नागालैंड की बात की जाए तो नागालैंड का जो जनसंख्या घनत्व है वो 119 है। जी हाँ दोस्तों, अरुणाचल प्रदेश का सत्रह, मिजोरम का बावन, सिक्किम का छियासी और नागालैंड का 119। पूरा विस्तार में अगर देखना हो तो आप लोग जैसा कि मैंने बताया कि प्लेलिस्ट में इसका विस्तार देख लीजिए पूरा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित राज्यों में से उनकी वर्तमान जनसंख्या के अनुसार आरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। जी हाँ दोस्तों, महाराष्ट्र, केरल, बिहार, राजस्थान। तो दोस्तों आरोही क्रम में अगर बात करें तो केरल में सबसे ज़्यादा अर्थात तीन दशमलव चौंतीस करोड़, सबसे कम केरल में, करोड़ की करो, करोड़ में मैं बता रहा हूँ, केरल में सबसे ज़्यादा मतलब सबसे कम। उसके बाद फिर आपका राजस्थान में, राजस्थान में आपका जो है उन्नीस दशमलव नौ आठ। वहीं अगर हम महाराष्ट्र की बात करें तो महाराष्ट्र में आपका ग्यारह दशमलव दो तीन और बिहार की अगर बात करें तो बिहार में आपका दस दशमलव चालीस करोड़। जी हाँ दोस्तों, ये सारी जो है आपकी जनसंख्या है और जनसंख्या वाले वीडियो में मैंने पूरा विस्तार में बताया है। अगले प्रश्न पर अगर हम चर्चा करें और आज का आखिरी प्रश्न है, कह रहा है कि नीचे कथन दिया गया है और कारण, भारत में पुरुषों की तुलना में महिलाओं की आयु अधिक होती है, या दूसरा कारण क्या है, महिलाएं बेहतर आहार लेती हैं। तो दोस्तों जो इसका जो सही जवाब हो जाएगा, देखिए 2011 से लेकर के 2015 तक, 2011 से लेकर के 2015 तक जो है आयु में पुरुषों का जो औसत आयु है वो सड़सठ दशमलव तीन वर्ष है, जबकि महिलाओं की अगर बात की जाए तो महिलाओं में 69.6 वर्ष थी। तो इसका जो सही कथन है अर्थात पहला और दूसरा दोनों सही है, अर्थात ए और आर, ए सही है और आर आपका गलत है। जी हाँ दोस्तों, तो ये आज का आपका प्रश्न था। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, वीडियो को अगर जो है अच्छा लगे तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। आपको इसी प्रकार जो है सारी क्लासेस मिलती रहेंगी। और दोस्तों जैसा कि हमने कहा कि ANURAGSIR की बाल विकास की क्लास चल रही है, वहाँ से आप सी टेट, टेट, बी एड की तैयारी कर सकते हैं। और हमारी जो रीजनिंग की क्लास है वो भी लगातार, अ, अपने आखिरी पड़ाव पर है, अर्थात ख़त्म होने वाली है। तो आप अगर हमारे साथ जुड़ते हैं तो निश्चित ही आपको फ़ायदा होगा। तो आज जो है सारी चीज़ें हमने बता दी। आज हमारा जो है भारत का भूगोल भी ख़त्म हो गया। कल जो हमारा एम सी क्यू रहेगा वो रहेगा विश्व के भूगोल पर, और शीघ्र ही हम आपके साथ जो है फेस टू फेस जुड़ेंगे। उसके लिए आप इंतजार कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। और जो मैंने दो क्वेश्चन होमवर्क में दिया है उसको आप लोग ऑफलाइन कमेंट करके बताइएगा कि उसका जवाब क्या होगा। तो दोस्तों मिलेंगे अगले वीडियो में। नमस्कार, धन्यवाद।